तो guys B R rank season 38 खत्म होकर 39 बिगिन हो चुका है।
और सबसे
सबसे मजेदार बात, grandmaster प्लेयर्स का जगह 10,000 तक इंक्रीज कर दिया, मतलब टॉप 10,000 प्लेयर्स को grandmaster में शो कर। और गाइस सभी का rank drop हो गया होगा, लेकिन गाइस टेंशन बिल्कुल मत लेना।
कराएगा।
आज हम बात करने वाले हैं br rank pushing का टॉप 5 ट्रिक्स, जिससे आप लोग बहुत ही इजीली grandmaster पुश कर सकते हो बैटल रॉयल। और गाइस वो सब ट्रिक है perfect landing strategy, maximum map score point, special map pattern strategy, BR rank best skill combination और region player rank push strategy के बारे में।
रैंक पे।
तो चलो गाइस सबसे पहले बात करते हैं ट्रिक नंबर 5 के बारे में।
में।
तो गाइस ट्रिक नंबर 5 पे हम लोग बात करने वाले हैं region player rank push strategy के बारे में। अब गाइस आप लोग गौर करना, टॉप 100 प्लेयर्स जो grandmaster पे रहता है रीजन, वो लोग अगले सीजन भी grandmaster पे पहुंचता है, वो भी रीजन पे।
पे।
हो सकता है उन लोगों का 100 पोजीशन का रैंकिंग जो है ना वो कम ज्यादा हो, लेकिन गाइस वो रीजन पे जरूर रहेंगे। तो गाइस टोटल चार रीजन है, कारण है जिसके वजह से वो लोग हमेशा रीजन पे ही रहते हैं। चलो गाइस बात करते हैं रीजन नंबर 4 के बारे में।
है।
तो गाइस चौथा नंबर कारण है attain a higher score on current rank season. मतलब गाइस प्लानिंग करना होता है अगले सीजन अगर आप लोग grandmaster पहुंचना चाहते हो ना, तो करंट रैंक सीजन में आप लोग को एक हायर रैंक स्कोर अटेन करना पड़ेगा, क्योंकि rank drop जब होता है ना तो आप लोग को एक पर्टिकुलर रैंक तक ड्रॉप करता है आप लोग का करंट रैंक पोजीशन के हिसाब से।
जन पड़ेगा। इसीलिए
इसीलिए अगर आप लोग हायर स्कोर अटेन करते हो करंट रैंक सीजन में, तो गाइस आप लोग को अगले सीजन एक हायर रैंक तक ड्रॉप करेगा। अब गाइस बात करें तीसरा नंबर रीजन के बारे में, तो गाइस रीजन प्लेयर्स का सभी के पास एक परमानेंट स्क्वाड जरूर से होता है।
अब तो
आप लोग गौर करना, वो लोग अपना परमानेंट स्क्वाड को छोड़ के शायद ही किसी और के साथ खेलता होगा। उसके बाद बात करें सेकंड नंबर रीजन के बारे में, तो सेकंड नंबर रीजन है playing with PC player up to 5000 score. मतलब गाइस अगर आप लोग पीसी प्लेयर्स के साथ गेम खेलते हो ना, मतलब आपका स्क्वाड में कोई भी एक बंदा पीसी प्लेयर हो, तो गाइस आप लोग का 5000 स्कोर तो गेम पे बॉट आएंगे।
हो।
मतलब आप लोग इजीली हर एक मैच बुया करके गेम को जीत के अपना स्कोर जो है बढ़ा सकते हो अप टू 5000 स्कोर। मतलब गाइस आप लोग एक ही दिन में 5000 स्कोर बना पाओगे अगर आपके पास कोई भी पीसी प्लेयर हो।
मतलब तक।
चलो गाइस अब बात करते हैं रीजन नंबर 1 के बारे में।
हो तो।
रीजन नंबर 1 पे बात करने वाले twenty four into seven playing strategy के बारे में।
अब
गाइस एक ही प्लेयर का twenty four into seven hours खेलना पॉसिबल नहीं हो पाता, क्योंकि फोन का बैटरी नॉन स्टॉप 24 आवर्स तक तो नहीं चलेगा और आप लोग चार्ज में लगा के नहीं खेल सकते।
पाता।
तो गाइस वो लोग क्या करते हैं, अपने दोस्त को आईडी देके रखते ताकि वो लोग एक टाइम पे खेल पाए, मतलब एक टाइम पे ये खेलेगा और दूसरे टाइम पे वो अपना दोस्त खेलेगा।
ते
ऐसे करके 24 आवर्स तक उन लोग का रैंक पुशिंग चलता रहता है, जिसके वजह से वो लोग हमेशा रीजन पे ही रहता है।
खेलेगा।
चलो गाइस नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रिक नंबर 4 के बारे में।
है।
तो गाइस ट्रिक नंबर 4 पे हम लोग बात करने वाले region players best skill combination के बारे में।
में।
अब गाइस आप लोग को एक best skill combination तो चाहिए होगा Rank Push करने के लिए, और grandmaster पुश कर रहे हो तो एक स्किल की बहुत ही ज्यादा जरूरत होगा।
में।
इसीलिए ये वाला स्किल कॉम्बिनेशन आप लोगों के लिए स्पेशली जनरेट करके रखा, आप लोगों को आलोक या फिर के एक्टिव स्किल स्लॉट पे रखना है गाइस, ठीक है।
आप लोगों को।
उसके बाद पैसिव 1 में आप लोग को रखना है उल्फ्रा कैरेक्टर को ठीक है? देख ही सकते हो वुल्फ्रा कैरेक्टर मैंने पेसिव वन पे रख लिया है। उसके बाद पेसिव टू पे आप लोग को रखना है लूना कैरेक्टर को ठीक है? जो कि रेट ऑफ़ फायर और मूवमेंट स्पीड इंक्रीज करता है, इसलिए गाइस ठीक है? लूना कैरेक्टर आप लोग को पेसिव टू पे इक्विप कर देना है ठीक है? उसके बाद third number passive skill slot पे आप लोग को रखना है जोटा कैरेक्टर को ठीक है? जोटा कैरेक्टर बहुत ही बढ़िया, जो कि डैमेज देने पर आप लोग का एचपी इंक्रीज होता है, ठीक है?
ठीक है।
उसके बाद आप लोग को पैट स्किल स्लॉट पे रखना पड़ेगा ड्रैकी पैट को, जो कि लोकेशन रिवील कर देता है मेडकिट मारने पर, ठीक है? उसके बाद सप्लाई क्रेट रखना है आप लोगों को, जो कि लेवल वन का वेस्ट हेलमेट बीजॉन और सिक्सटी एसएमजी दे देता है। आप लोग को जब आपका दोस्त रिवाइव करेगा ना, नॉर्मल रिवाइव करने पर भी आप लोग को एसएमजी गन मिलेगा, ठीक है? अब गाइस यही वाला स्किल कॉम्बिनेशन यूज़ करके मैंने अगले सीज़न में सीज़न 38 में फाइव स्टार किया था br rank के अंदर और मेरा केडी दस का था गाइस, ठीक है? डुओ में टेन पॉइंट फिफ्टी का था और स्क्वाड में एट, लगभग एट का केडी था गाइस, ठीक है? तो चलो गाइस नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रिक नंबर थ्री के बारे में। तो गाइस ट्रिक नंबर थ्री पे हम लोग बात करने वाले हैं special map pattern strategy के बारे में। उसके बाद और एक बात करेंगे less map strategy के बारे में भी बात करेंगे।
उसमें
अब स्पेशल मैप पैटर्न के बारे में बात करें ना, तो कोई भी मैप आए उस मैप का एक पैटर्न बनाना है, मतलब आप लोग कहाँ लैंड करोगे परमानेंट जगह बना लो कि वहीं पे आप लोग को बार बार लैंड करना है, क्योंकि गाइस उस उस जगह का जो है ना एक्सपर्टाइज हो जाएगा आपको गाइस, ठीक है?
अब
कहाँ से जाने पर आपको लूट मिलता है, और ऐसा बहुत सारा जगह है जहाँ आप लोग को परमानेंट लूट मिलता है और बहुत अच्छा अच्छा लूट मिलता है, ठीक है? उसके बाद उस जगह से लैंड करने के बाद लूट करके आप लोग कहाँ जाओगे वो एक पूरा पैटर्न बनाना है स्टार्टिंग से गाइस, ठीक है? लैंडिंग से लेकर एंडिंग तक आप लोग बुया होने तक आप लोग को एक पैटर्न बनाना है और वही पैटर्न पे आप लोग को सर्कल घूमना है गाइस, ठीक है? अगर आप लोग ऐसा करते हो ना तो क्या होगा, आप लोग जो जगह है ना उस जगह पे आप लोग को कोई नहीं मार पाएगा, क्योंकि हर एक कोना कोना आप लोग को पता होगा कहाँ छिपने की जगह है, कहाँ लूट आप लोग को अच्छे से मिलेगा, कहाँ गाड़ी मिलेगा, सब कुछ आप लोग को पता। अब गाइस मान के चलो आप लोग का बरमूडा मैप आ गया, जैसा कि मैंने मार्क किया, मैं उतरने उतरने वाला हूँ क्लॉक टावर, क्लॉक टावर से मैं जाने वाला फैक्ट्री पे, फैक्ट्री के बाद में जाने वाला पोचिनोक, पोचिनोक से मैं जाने वाला पीक पे, और पीक से मैं बीमा शक्ति जाऊंगा।
पता होगा।
और अगर बीमा शक्ति पे जोन नहीं बन के क्लॉक टावर पे बनता है तो मैं वापस से क्लॉक टावर जाऊंगा। ऐसे एक सर्कल जो है ना पैटर्न में बना लेता हूं। उसके बाद बात करें less map strategy के बारे में, तो गाइस क्या होता है कि बहुत सारा मैप आप लोग को दिया गया। अब गाइस आप लोग सभी मैप्स को डाउनलोड करके खेलते हो ना तो बहुत ज्यादा दिक्कत आएगा, क्योंकि हर एक मैप को याद रखना पड़ेगा, जैसा कि कलाहारी, बरमूडा, बरमूडा रीमास्टर्ड, बहुत सारा मैप है गाइस।
गया है।
इसीलिए गाइस आप लोग क्या कर सकते हो, less map strategy को अपना सकते हो, जिससे कि आप लोग डाउनलोड सेंटर में जाके मैप्स को डिलीट कर सकते हो।
ठीक है।
जो जो मैप डिलीट होता है ना सभी मैप्स को डिलीट कर दो, और जो जो डिलीट नहीं होता है बस उसी मैप्स को खेला। तो चलो गाइस अब हम बात करते हैं ट्रिक नंबर टू के बारे में।
करो। तो गाइस
ट्रिक नंबर टू पे हम लोग बात करने वाले हैं मैक्सिमम map score points के बारे में। तो गाइस map score पॉइंट बहुत सारे टॉपिक पर डिपेंड करता है, जैसा कि booyah bonus, rank score, battle score, revive और नया नया चल रहा है mechadrake बोनस के ऊपर गाइस। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं बुया बोनस के बारे में।
ठीक है।
तो गाइस बुया बोनस क्या है कि मतलब अगर आप लोग स्ट्रीक लेते हो, br rank पे भी स्ट्रीक होता है गाइस, ठीक है। अगर आप लोग कंटिन्यूअसली पांच छह गेम जीतते हो या फिर दो गेम तीन गेम जीतते हो ना, तो आप लोग का बुया बोनस प्लस लगता है फाइव। उसके बाद रैंक स्कोर के बारे में बात करें तो आपका गेम आपने कितना रैंक पे अटेंड किया, मतलब टॉप थ्री, टॉप टू या फिर Top 10 तक अटेंड किया है, तो आप लोग का उस हिसाब से रैंक स्कोर प्लस लगेगा।
उस points
बैटल स्कोर के बारे में बात करें तो गाइस कितना आपने फाइट लिया है गेम के अंदर और उसी के हिसाब से आप लोग का बैटल स्कोर प्लस लगता है। उसके बाद बात करें हेल्प अप स्कोर या फिर रिवाइव स्कोर के बारे में, तो अपने टीममेट्स को आप लोग कितना हेल्प करते हो, कितना रिवाइव करते हो, उसके ऊपर भी आपका स्कोर जो है ना map score plus लगता है।
उसका है।
अब गाइस न्यूली कुछ स्पेशल स्कोर लॉन्च हुआ है, जैसा कि डेली मिशन स्कोर और mechadrake बोनस।
है।
मतलब आप लोग तीन गेम जीतने के बाद एक ड्रैग, ड्रैगन को मारना होता है, ठीक है। अगर आप लोग ड्रैगन को मारते हो तो ट्वेंटी पॉइंट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं आप लोग का रैंक स्कोर। और गाइस डेली बोनस स्कोर के बारे में बात करें, डेली मिशन स्कोर के बारे में बात करें तो ट्वेंटी पॉइंट्स हर एक पहला मैच पे आप लोग का प्लस लगता है रैंक पे, br rank पे गाइस, ठीक है।
के साथ। तो क्या
अगर आप लोगों ने इन सब टॉपिक पर ध्यान दिया ना तो आप लोग map score points को बहुत ज्यादा इंक्रीज कर सकते हो। जैसा कि अगर आप लोगों ने हेल्प नहीं किया तो हेल्प स्कोर प्लस नहीं लेगा, बैटल नहीं किया तो आप लोग फाइट नहीं किया तो फाइट का स्कोर जो है वो प्लस नहीं लेगा, और बुया बोनस अगर आप लोगों ने स्ट्रीक नहीं लिया तो आप लोग का बुया बोनस प्लस नहीं लेगा। तो आप लोग का बहुत कम कम प्लस लगने से अच्छा है आप लोग इन सब टॉपिक पर ध्यान दो और आप लोग को ज्यादा से ज्यादा बोनस पॉइंट मिलेगा और आप लोग ज्यादा से ज्यादा रैंक पॉइंट्स इजीली कलेक्ट करके grandmaster पहुंच सकते हो, ठीक है।
तो
चलो सब हम बात करते हैं ट्रिक नंबर वन के बारे में।
तो
ट्रिक नंबर वन पे हम लोग बात करने वाले हैं Perfect landing strategy के बारे में।
अब
सबसे इंपॉर्टेंट बात, Perfect landing के लिए आप लोग को सबसे पहला नंबर टॉपिक पे ध्यान देना है कि what map is loading, आप लोग का कौन सा मैप लोड हो रहा है गेम का स्टार्टिंग होने से पहले ही आप लोग को पता करना। और स्टार्ट होने के तुरंत बाद आप लोग का जैसा कि लोडिंग बैटल रॉयल डैश लेके बरमूडा लिखा हुआ है ना, तो उधर आप लोग को पता चल जाता है।
और पड़ेगा।
सेकंड नंबर थिंग पे आप लोग को ध्यान देना है, कहां आप लोग को लैंड करना है, मैप खोल के आप लोग को क्या करना है, एक मार्क करना है और वहीं पे आप लोग को लैंड करना है।
है।
अब गाइस बहुत सारे बंदे ये गलती करते हैं।
ठीक है।
देखो क्या होता है, आप लोग मार्क करते हो तो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से कूदा करो, जैसा कि बीमा शक्ति पे मैंने मार्क किया था और बीमा शक्ति के ऊपर ही मैंने कूद गया गाइस, ठीक है। तो इससे क्या होता है, लेट लैंडिंग होता है और एनिमी आपसे पहले ही लैंड कर देता है और गन लेके आप लोग को इजीली मार सकते हो। जैसे साइड में देख सकते हो मेरा टीम, मेरे सामने जो एनिमी है वो उतर चुका है और उन लोग को गन मिल चुका है और फाइनली मुझे एक शॉर्ट गन मिल जाता है जिसके कारण मैं एनिमी को मारने में सक्षम हो पाता हूँ।
ठीक है।
इसीलिए Perfect landing strategy number three पे आप लोग को हमेशा ध्यान रखना है कि जहां आप लोगों ने मार्क किया है उधर एकदम ऊपर से नहीं कूदना, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस से आप लोगों को छलांग लगाना है, ठीक है, ताकि आप लोग का लेट लैंडिंग ना हो।
है।
उसके बाद perfect landing strategy number four पे आप लोग को हमेशा ध्यान रखना है, landing always on a gun. आप लोग को हमेशा एक गन के ऊपर ही लैंड करना है ताकि आप लोगों के सामने अगर एनिमी उतरे ना तो एनिमी को आप लोग इजीली मार।
आप
उसके बाद perfect landing strategy number five पे आप लोग को हमेशा ध्यान देना है, आप लोग को लोड आउट में सप्लाई क्रेट लेके आना, ताकि अगर आप लोग को इंसिडेंटली मर जाते हो और नॉर्मल रिवाइव भी करता है ना तो आप लोगों को एक एसएमजी गन मिलेगा, प्लस सिक्सटी एसएमजी एमओ मिलेगा, फेस हेलमेट सब कुछ मिलेगा।
पाओ। आना है।
तो बस गाइस आज का इस वीडियो में बताने के लिए इतना सभी था।
ठीक है।
उम्मीद है आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया। आप लोगों के लिए सभी ट्रिक्स बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा अगर आप लोगों ने गेम पे सभी ट्रिक्स को सही से अप्लाई किया।
आप होगा। तो।
बाकी उम्मीद है आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर से कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट जरूर से कर देना। तब तक के लिए take care, bye bye guys.